हेलो गाइस, welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुत ही बड़े अपडेट के बारे में बताने वाला हूं, जहां पे 10 प्लस ITI, 12 plus ITI और ग्रेजुएशन अगर आपने किया है किसी भी फील्ड में तो आप यहां पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। मेल फ्रेशर्स कैंडिडेट्स यहां पे एलिजिबल है और यहां पे पोस्ट बहुत बढ़िया है और बहुत सारी यहां पे आपको पोस्ट देखने को मिल जाएगी। अब भाई कितनी पोस्ट रहेगी, कितनी यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है और यहाँ पे आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या फॉलो होगा, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा, यहाँ पे आपको सैलरी कितनी मिल जाएगी और अप्लाई कैसे करना है, सब कुछ बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को दोस्तों आपको लास्ट तक देखना है। तो भाई चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई अपडेट है यहाँ पे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे ministry of defence government of India के अंडर में आती है। एडवर्टाइजमेंट नंबर है यहाँ पे zero one slash two zero two four. यहाँ पे आपका जो पोस्ट है और वैकेंसी है, वैकेंसी मैं आपको बता दूं 466 यहाँ पे वैकेंसी है और यहाँ पे आपको पूरा टेबल शो हो रहा होगा जिसमें आपको शो हो रहे होंगे कि यहाँ पे 7 पोस्ट है और यहाँ पे कितनी वैकेंसी किस कास्ट में आपको देखने को मिल जाएगी। 466 यहाँ पे बहुत ही बढ़िया यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। अब बात करें इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो यहाँ पे ये स्टार्टिंग डेट है इसकी 16 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगी और लास्ट यहाँ पे अप्लाई आप कर सकते हो 30 दिसंबर तक। All states except the regions mention in next paragraph, यानी नेक्स्ट जो पैराग्राफ है इसके, यानी जितने भी स्टेट्स आपको मेंशन किए गए हैं इसके अलावा कि जितने भी स्टेट्स हैं उनके लिए यहाँ पे 30 दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हो और बाकी जो स्टेट्स आपके मेंशन है पैराग्राफ सी में उसके लिए 14 जैन 2025 ये आपकी लास्ट डेट रहने वाली है इसमें अप्लाई करने की। अब बात करते हैं यहाँ पे इसकी एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पे आपको दो जो है वो पैराग्राफ देख, देखने को मिल जाएंगे, यानी दो टेबल्स यहाँ पे आपको शो की होगी। यहाँ पे सीरियल नंबर जो पोस्ट नंबर है 1 2 4 7 1 2 और 4 से 7 तक जितनी भी पोस्ट है उसके लिए 18 टू 27 यहाँ पे एज लिमिट रहेगी और अनरिजर्व्ड ओबीसी और एससी एसटी वालों के लिए यहाँ पे की डेट्स प्रोवाइड की गई है। और नेक्स्ट जो सीरियल नंबर 3 है यहाँ पे उसकी ए, आपकी एज लिमिट 18 टू 25 रहेगी और अनरिजर्व ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए यहाँ भी आपको जो है वो की डेट्स प्रोवाइड की गई है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे आगे बात करते हैं कि और चीज़ों के बारे में कि अगर यहाँ पे आपको अप्लाई करना है उसकी यहाँ पे वेबसाइट क्या रहेगी और इसकी फुल डिटेल अगर आपको जाननी है तो उसकी यहाँ पे वेबसाइट सेम रहेगी, marvels dot B R O dot G O V dot in पे जाके आप इसकी फुल डिटेल यहाँ पे ले सकते हो। अब दोस्तों आगे जानेंगे और भी चीज़ के बारे में, जैसे कि यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। जैसे कि यहाँ पे बात की जाए तो यहाँ पे ओनली मेल कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए या फिर a person in whose favour a certificate of eligibility has been issued by the government of India. अब यहाँ पे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रहेगा, प्रैक्टिकल टेस्ट रहेगा, ट्रेड टेस्ट और रिटन टेस्ट यहाँ पे रहेगा। इसके बेसिस पे यहाँ पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। अब ये सभी जो है वो कंडक्ट किए जाएंगे G R E F centre Dighi camp Alandi road Pune में। ओके, तो ये सभी चीज़ें जो भी आपके रिक्रूटमेंट प्रोसेस है ये सभी पुणे में होने जा रहा है। अब यहाँ पे आपको पूरी एप्लीकेशन यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर मेंशन करना है, जो पोस्ट है वो मेंशन करना है और पूरा एप्लीकेशन जो आपने सबमिट किया है, जो फॉर्म है वो पूरा फिलअप करने के साथ इसको आपको जो है वो रजिस्टर्ड पोस्ट पे जो है वो करना है। Commandant G R E F centre Dighi camp Pune four double one zero one five through registered post along with acknowledgement. Okay, तो ये इनको मिलना चाहिए as on the closing date of submission of the application. तो यहाँ पे 30 दिसंबर जो है वो इसकी लास्ट डेट आपको, जैसा कि मैंने आपको बताया, इसकी रहने वाली है। आगे बात करेंगे दोस्तों call letters for written exam, physical efficiency test, practical test, trade test, primary medical examination will be sent to the candidates by post email. इसकी सभी जो डिटेल्स है, कॉल लेटर्स है, वो आपको आपकी ईमेल या फिर बाय पोस्ट या फिर इसके वेबसाइट पे भी जो है वो ये बता देंगे। तो आपको ये सभी चीज़ें जो वो ध्यान में रखनी है। आपकी ईमेल आईडी और जो आपका एड्रेस है वो आपको वैलिड देना है और इसी के साथ आपको वेबसाइट भी जो है वो रेगुलर बेसिस पे चेक करनी होगी। अब दोस्तों आगे यहाँ पे है रिटन टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव टाइप ये रहेगा in nature and will be bilingual, यानी दो आपके लैंग्वेज में होगा, हिंदी और इंग्लिश। ऑब्जेक्टिव पार्ट जो है वो आपका ओएमआर बेस्ड रहेगा, जहां पे सब्जेक्ट सब्जेक्टिव जो पार्ट है वो has to be answered in the answer sheet. Okay, तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव पार्ट हम लोग जानते हो कि यहाँ पे ओएमआर बेस्ड होगा, यहाँ पे एमसीक्यूज रहेंगे जिसके चार ऑप्शंस होंगे जो आपको टिक करने होंगे, और जो सब्जेक्टिव पार्ट रहेगा उसके लिए आपको आंसर शीट दी जाएगी, उसमें आपको जो वो इसके आंसर्स आपको लिखने पड़ेंगे। अब दोस्तों हमने यहाँ पे बात तो कर ली है इसकी एज लिमिट के बारे में। अब यहाँ पे जान लेते हैं इसमें रिलैक्सेशन क्या क्या है। तो रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये पूरी टेबल शो आपको हो रही होगी। ओबीसी यहाँ पे ओबीसी वालों के लिए तीन साल है, एससी एसटी वालों के लिए पाँच साल है। सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉयज के लिए यहाँ पे अप टू फोर्टी फाइव ईयर्स तक है, एससी एसटी वालों के लिए फोर्टी थ्री ईयर्स तक है ओबीसी, और अप टू फोर्टी ईयर्स तक है अनरिजर्व वालों के लिए। एक्स सर्विसमैन वालों के लिए भी यहाँ पे आपको जो है वो रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे पीडब्ल्यूबीडीज के लिए अप टू टेन ईयर्स है और जम्मू कश्मीर माइग्रेंट्स के लिए यहाँ पे फाइव ईयर्स है। इसका आप स्क्रीनशॉट्स भी दोस्तों ले लेना ताकि आप बाद में भूल ना जाओ। आगे बात कर लेते हैं इसकी एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो यहाँ पे जनरल कैंडिडेट्स के लिए और EWS including ex serviceman के लिए फिफ्टी रुपीज़ है। ओबीसी वालों के लिए भी यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ है, लेकिन अगर आप बिलोंग करते हो एससी एसटी या फिर पीडब्ल्यूबीडी से तो आपको यहाँ पे कोई भी फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। एप्लीकेशन फीस यहाँ पे जो है वो दो लैंग्वेज में हो सकता है, आप दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे भर सकते हो, आपको जो है वो चॉइस है। और यहाँ पे अगर आप इसका पेमेंट करना चाहते हो एप्लीकेशन फीस का, तो इसके लिए आपको यूआरएल लिंक दे रखी है ऑनलाइन। यहाँ पे आपको शो हो रही होगी online S B I, online S B I dot S B I, S B I collect slash collect home, और ये पूरा U R L, U R L आपको दे रखा है। यहाँ पे जाके आप डायरेक्ट जो है वो अपना एप्लीकेशन फीस पे कर सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे आप दो लैंग्वेज में से कोई से में भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अपना एप्लीकेशन फॉर्म आपको जो है वो यहाँ पे फिल करना है, हिंदी या इंग्लिश दोनों में से आप कोई से भी लैंग्वेज में कर सकते हो। यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स फिल करनी है और कुछ यहाँ पे आपको जो डॉक्यूमेंट्स होंगे, सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं, वो आपको स्कैन करके यहाँ पे अपलोड करने हैं। फिर उसके बाद आपको पेमेंट ऑफ फीस करना है और बस आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। इसकी डिटेल स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको समझा दिया गया है, आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जाके रीड कर सकते हो अगर आपको जो है वो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो। तो दोस्तों अब आगे यहाँ पे बात करते हैं और भी चीज़ों के बारे में, जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि क्वालिफिकेशन जो है वो क्या रहने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको टेबल शो हो रहा होगा जिसमें आपको सीरियल नंबर, पोस्ट और यहाँ पे क्वालिफिकेशन दे रखे हैं। फर्स्ट ड्राफ्ट ड्राफ्ट्समैन की जो पोस्ट है उसके लिए tenth plus two with science subject और इसी के साथ आपका दो साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए आर्किटेक्चर या फिर ड्राफ्ट्समैनशिप में, या फिर और एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दे रखा है पजेसिंग टू इयर्स एनटीसी सर्टिफिकेट आपका ड्राफ्ट्समैन सिविल में आपका होना चाहिए। सेकंड में आपका अगर ग्रेजुएशन है किसी भी फील्ड में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ इन सभी में आपका मैट्रिकुलेशन है मैक्सिमम, और उसी के साथ यहाँ पे आपका जो है आईटीआई जो है वो मांग रखा है सेम फील्ड में, सेम डिसिप्लिन में, तो आप यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, पूरा रीड नहीं करूंगा, यहाँ पे वीडियो जो है वो बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना। आप चाहो तो उसको पॉज करके पढ़ भी सकते हो कि कौन सा आपका फील्ड है और उसके लिए आपका क्या यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है वो मांगा गया है। अब दोस्तों आगे यहाँ पे बात करेंगे पे स्केल के बारे में, तो यहाँ पे आपको उसका भी जो वो लिस्ट शो हो रही होगी कि किसके लिए क्या आपको मिल जाएगा। तो ड्राफ्ट्समैन की जो है उसके लिए पे लेवल फाइव आपको यहाँ पे पे स्केल आपको देखने को मिल जाएगा twenty nine thousand two hundred से लेकर ninety two thousand three hundred ये आपका लेवल फाइव का पे स्केल रहेगा। नेक्स्ट जो पोस्ट है सुपरवाइजर एड, सुपरवाइजर एडमिनिस्ट्रेशन, उसका लेवल फोर का आपको पे लेवल यहाँ पे देखने को मिल जाएगा twenty five thousand five hundred से लेके एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड। और बाकी की जितनी भी पोस्ट है सी से लेके ई जी तक यहाँ पे आपको सेम लेवल टू का पे लेवल आपको देखने को मिलेगा नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से लेके सिक्सटी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड ये आपका पे स्केल इसके लिए रहेगा। तो दोस्तों इसके अलावा और भी आपको यहाँ पे अलाउंसेस और बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे, यानी आपका यहाँ पे पैकेज जो है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे बन जाने वाला है एज अ फ्रेशर। और यहाँ पे जो 10th पास और आपने आईटीआई कर रखा है उनके लिए तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया ये अपडेट रहने वाली है।
अब मोड ऑफ सिलेक्शन की यहाँ पे बात कर ली जाए तो यहाँ पे रिटन टेस्ट है, फिर आपका प्रोफिशिएंसी एफिशिएंसी टेस्ट है जिसमें वन माइल यहाँ पे रन होगा, 1.6 kilometre only passing the test is mandatory और आपको 10 मिनट में इसे ख़त्म करना है। फिर इसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड्स है, जो यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड्स पूरा टेबल यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, तो इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रख लेना कि आपके चेस्ट मेजरमेंट, हाइट वगैरह ये सब क्या होनी चाहिए, एन एन एक्सपेंशन और एक्सपेंशन। आगे यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड्स हैं, यानी मेडिकल यहाँ पे टेस्ट होगा, फिर यहाँ पे आपका डायरेक्ट सिलेक्शन जो है वो हो जाएगा। अब दोस्तों इसके रिगार्डिंग आपको और भी यहाँ पे डिटेल्स, गाइडलाइंस, इंस्ट्रक्शंस वगैरह मिल जाएगी, तो आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जाके मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप लोग जानते हो एग्जाम की रिक्वायरमेंट है, तो अगर आप इसके प्रिपरेशन को ईजी बनाना चाहते हो तो यहाँ पे ULTIMATE COMBO मटेरियल में आप एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको इन सभी सब्जेक्ट के नोट्स और इसके वीडियो लेक्चर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अब यहाँ पे इसके अलावा आपको बहुत कुछ मिल जाने वाला है जो आपको इस एग्जाम में नहीं बाकी सभी एग्जाम में आपकी हेल्प करने वाला है। अभी इसमें स्पेशल ऑफर चल रहा है, तो दोस्तों बिल्कुल भी मिस मत करना। इसकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पे जाके आप इसमें डायरेक्ट एनरोल कर सकते हो। और तो और दोस्तों अगर आप इस फुल नोटिफिकेशन को चाहते हो रीड करना तो आप इसकी फुल डिटेल ले सकते हो। इसकी लिंक भी आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पे जाके आप इसकी फुल डिटेल ले सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे I hope कि आपको यहाँ पे सब कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो अगर आपको कुछ क्वायरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कर देना, और ऐसी और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।